अस्सलाम वालेकुम। Topic Jammu and Kashmir Reservation Act and Rules thereunder को आगे बढ़ाते हुए आज रिजर्वेशन एक्ट का दूसरा लेक्चर है। पहले लेक्चर में हमने चैप्टर वन को कवर किया था, जिसमें हमने डेफिनेशंस पढ़ी थी। तो आज हम चैप्टर सेकंड, थर्ड और फोर को कवर करेंगे और इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम चैप्टर फाइव जो कि मिसलिनियस है उसको कवर करेंगे। चैप्टर सेकंड में जो है हमें पहले बताया गया है कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में कैसे रिजर्वेशंस रखनी है वैकेंसीज की। जब भी गवर्नमेंट नोटिफाई करता है vacancies for appointment by direct recruitment, उसे डिफरेंट कैटेगरीज के लिए उन्हें कैटेगराइज करके नोटिफाई करना पड़ता है। जैसे हमारे पास कैटेगरीज है शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, उनको उतना ही शेयर देना है जितना उनका रेशो उस स्टेट की पॉपुलेशन में होगा। ठीक, उसके बाद हमारे पास आती है socially and educationally backward classes और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस। अब आप कहेंगे इनको किस तरीके से क्या देना है, तो एक्चुअल में तो हम वो जब हम पढ़ेंगे रिजर्वेशन रूल्स वहां पे रोस्टर के हिसाब से मैं आपको बताऊंगी, लेकिन यहाँ पे भी एक्ट में भी थोड़ा समझाने के लिए मैं आपको बताऊंगी कि जो भी schedule caste, schedule tribe plus socially और बैकवर्ड एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस है, यानी क्लॉज ए और क्लॉज बी, उनके लिए कुल मिला के हमें 50% से ज्यादा पोस्ट्स को रिजर्व नहीं करना है। ठीक है, उसके बाद क्या बचता है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन यानी सी। इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए हमें maximum of the 10% of the post को रिजर्व रखना पड़ता है। ठीक, लेकिन अगर गवर्नमेंट को लगता है कि कोई ऐसा पोस्ट है जिसके लिए हमें highest level of intelligence, skill और एक्सीलेंस चाहिए, तो वो उस टाइम पे उन पोस्ट को, उस वैकेंसी को रिजर्वेशन एक्ट से एक्सक्लूड कर सकता है। यानी कि ना तो वो ए के लिए दे सकता है, ना तो बी के लिए, ना तो सी के लिए। मैं फिर से आपको बताती हूँ कि ए और बी क्लॉज के अंडर आने वाली पोस्ट्स को हमें 50% से ज्यादा रिजर्व नहीं रखना है out of the total vacancies, और सी के लिए हमें जो है 10% ऑफ the posts को रिजर्व रखना है। ठीक, वो किस तरीके से क्या है वो हम रूल्स में पढ़ेंगे जब हम रोस्टर पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पे मैं आपको पहले थोड़ा पर बहुत आइडिया देना चाहूंगी कि कितना रखना है, कैसे रखना है। अदरवाइज आप कहेंगे कि ये क्या बात हुई कि रूल्स में बताएंगे तो यहाँ क्यों पढ़ना है, क्योंकि एक्ट के अंडर ये टॉपिक दिया गया है तो पढ़ना तो जरूरी है। लेकिन आइडिया देने के लिए ये है कि शेड्यूल्ड कास्ट के लिए 8% रखनी है, शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए 10% रखनी है, socially and educationally backward classes के लिए कितना रखना है उसके लिए हमें जो है सब क्लासेस कुछ है, weaker and under privileged classes जिसको हम सोशल कास्ट कहते हैं, ठीक है, residents of areas adjoining line of actual control ALC या इंटरनेशनल बॉर्डर आईबी उनके लिए four percent resident of backward areas दस परसेंट पहाड़ी स्पीकिंग पीपल फोर परसेंट इसी तरीके से सी के अंडर उन्हें एक और कैटेगरी को इंसर्ट कर दिया गया है, यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन उनको दस परसेंट एक्स सर्विस मैन के लिए छह परसेंट और फिजिकली चैलेंज्ड पर्सन के लिए चार परसेंट। तो एक्स सर्विस मैन के लिए यहाँ पे साइड पे हमने लिखा हुआ है हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन तो अब आप कहेंगे वो क्या है? तो या फिजिकली चैलेंज्ड पर्सन इनको भी हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन ही मिलती है, यानी इन दोनों कैटेगरीज को तो आप कहेंगे वो क्या है? वो मैं आपको रूलिंग्स के टाइम पे बताऊँगी कि वो किस तरीके से दी जाती है, ठीक है? तो अब जो भी बंदा socially and educationally backward classes के अंडर सिलेक्ट होता है as resident of backward area या resident of area adjoining line of actual control और इंटरनेशनल बॉर्डर उसे उस एरिया में एटलीस्ट सात सालों तक सर्व करना है। अगर उस एरिया में जो कि नोटिफाई किए गए हैं बैकवर्ड एरिया या एएलसी वाले या आईबी वाले, उनमें वो पोस्ट अवेलेबल नहीं है तो नेक्स्ट एडजेसेंट बैकवर्ड एरिया में उसे सर्व करना है। अगर ये बंदा जो कि इस कैटेगरी में अपॉइंट हुआ है, वो नहीं मान रहा है इस एरिया में सर्व करना तो उसकी अपॉइंटमेंट जो है वो लायबल है टर्मिनेशन फ्रॉम द सर्विस लेकिन टर्मिनेशन से पहले उसे हमें एडुकेट अपॉर्चुनिटी देनी है कि वो अपना रीजन पेश करे कि वो क्यों नहीं सर्व करना चाहता है अपने कैटेगराइज्ड एरिया में, ठीक है? नेक्स्ट रिजर्वेशन जो है वो बार नहीं बन सकती है अपॉइंटमेंट इन ओपन मेरिट यानी मैं आपको ऐसे बताती हूँ, अगर कोई बंदा रिजर्व्ड कैटेगरी का है तो उसे जो है on the basis of his merit हम अनरिजर्व्ड वैकेंसी के अगेंस्ट भी जो है कंसिडर कर सकते हैं। ठीक है? मतलब मैं आपको ऐसे बताती हूँ कि अगर ओपन मेरिट में एक बंदा जो है या जितने सारे कैंडिडेट्स है, उनका जो मेरिट जो उनकी मेरिट की जो एक लाइन है वो 70 टू 55 है, यानी स्टार्ट होता है मेरिट ओपन मेरिट में 70 से और एंड होता है 55 पे, और at the same time RBA category में जो मेरिट की एक लाइन लगी है वो 56 से 40 है। तो यहाँ पे क्या क्या कोइंसाइड हो रहा है? 56 55 यानी आरबीए में जो बंदा 56 वाला है और 55 मेरिट वाला है उसे हमें कंसिडर करना पड़ेगा एज ओपन मेरिट कैंडिडेट और उसके बाद आरबीए में जो ये स्लॉट्स बचेंगे, जो ये वैकेंसीज बचेंगे, उसमें हमें नेक्स्ट आरबीए कैंडिडेट को कंसिडर करना है। अगर आप ऐसे कहेंगे कि हमने जी आरबीए में 56 और 55 मेरिट वाले को कंसिडर कर लिया आप इन ओपन मेरिट, क्योंकि उसका जो मेरिट होता है वो ओपन मेरिट वालों के साथ कोइंसाइड हो रहा है, तो आरबीए में हम पोस्ट्स को रिड्यूस करेंगे? नहीं, आपको रिड्यूस नहीं करने हैं पोस्ट, आपको नेक्स्ट आरबीए कैंडिडेट्स को कंसिडर करना है। पोस्ट बराबर रिजर्व्ड कैटेगरी में उतने ही रहेंगे, लेकिन यहाँ से क्या हो जाएगा, वो ओपन मेरिट में जो है वैकेंसी पे कंसिडर किए जाएँगे, यानी कि ओपन मेरिट की जगह ले लेंगे वो, ठीक है।
वैकेंसीज अगर रिक्रूटमेंट ईयर में फुलफिल नहीं हुई तो हमें उसे नेक्स्ट रिक्रूटमेंट प्रोसेस में जो है डालनी है, या हम स्पेशल ड्राइव के थ्रू भी उसे फुलफिल कर सकते हैं। कैसे नहीं फुलफिल होती है? अगर हमारे पास सुटेबल कैंडिडेट हमें नहीं मिलते हैं, ठीक है। अगर हमारे पास बैकलॉग वैकेंसीज बन जाती है, जो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी बताया कैसे बन जाती है कि अगर एक रिक्रूटमेंट ईयर में हमने दो बार कोई वैकेंसी एडवर्टाइज की लेकिन उसके लिए हमें सूटेबल कैंडिडेट नहीं मिला तो वो वैकेंसी बैकलॉग वैकेंसी बन जाती है, ठीक है। <clears throat> सूटेबल कैंडिडेट मैं ऐसे आपको समझाती हूँ कि अगर डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर में मैंने आ, हमारे डिपार्टमेंट ने एससी कैटेगरी के पोस्ट जो है वो नोटिफाई किए, तो जाहिर है श्रीनगर में एससी मिलेंगे नहीं, काफी कम मिलेंगे। तो अगर वो एससी कैटेगरी की वैकेंसी दो बार भी फुलफिल नहीं हुई तो क्योंकि हमें कोई एससी कैटेगरी का कैंडिडेट नहीं मिला, उसने अप्लाई नहीं किया, किसी बंदे ने अप्लाई नहीं किया एससी के लिए, तो उस वैकेंसी को हम बैकलॉग वैकेंसी का नाम देंगे। उसके बाद जितनी सारी reserved vacancies including backlog vacancies हम नेक्स्ट जो भी हम रिक्रूटमेंट करेंगे उसमें नोटिफाई करेंगे, लेकिन उस टाइम पे हमें ध्यान रखना है कि जितनी सारी उस रिक्रूटमेंट की रिजर्व्ड वैकेंसीज है प्लस बैकलॉग रिजर्व्ड वैकेंसीज है, इन दोनों की overall percentage limited reserved category percentage से एक्सीड नहीं करनी चाहिए। नेक्स्ट, जो भी रिजर्व्ड वैकेंसीज होती है अगर वो तीन साल तक फुलफिल नहीं हुई तो उनको हम डिरिजर्व्ड कर देते हैं, यानी उनके अगेंस्ट हम जो है ओपन मेरिट बंदे को कंसिडर कर सकते हैं। Next chapter third, reservation in government service by promotion, यानी प्रमोशन के टाइम पे भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज को जो है हमें रिजर्वेशन देनी है, लेकिन किस पोस्ट तक? उस पोस्ट तक जिसकी पे स्केल जो है एक्सीड ना करे डिप्टी सेक्रेटरी की पे स्केल को। और वो रिजर्वेशन हमें किस किस को देनी है? शेड्यूल कास्ट को भी देनी है, शेड्यूल ट्राइब को भी देनी है, social and educationally backward classes को भी देनी है। लेकिन हमें ये याद रखना है कि ओवरऑल रिजर्वेशन जो है वो 31% percent of the available vacancy से एक्सीड नहीं करनी चाहिए। यहाँ मैं आपको बता दूं कि प्रमोशन के लिए रिजर्वेशन अभी ऑन होल्ड है, because reservation in promotion अभी सब जुडिस मसला है, सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है, तो इस टाइम पे ऑन होल्ड रखी गई है रिजर्वेशन इन प्रमोशन, ठीक है। नेक्स्ट मैं आपको यहाँ पे ये भी बता दूं, एज पर एक्ट हमें ये बताया गया है कि अगर कोई बंदा रिजर्व्ड कैटेगरी का है और वो क्वालिफाई करता है for promotion on the basis of merit and seniority to open merit post, तो वो कंसिडर किया जा सकता है, ठीक है।
चैप्टर फोर डील करता है रिजर्वेशन इन प्रोफेशनल इंस्टीट्यूशन, यानी कि एडमिशन के टाइम पे जो भी रिजर्वेशन हमें देनी है बच्चों को वो किस तरीके से देनी है। हमें कहा गया है कि उतनी रिजर्व्ड कैटेगरीज हमें रखनी है जितनी government from time to time notify करता है, किसके लिए, schedule caste, schedule tribe, RBA वगैरह के लिए या इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए। लेकिन जो क्लॉज ए यहाँ पे है उसके लिए रिजर्वेशन 50% से ज्यादा एक्सीड नहीं होनी चाहिए और क्लॉज बी के लिए 10% से ज्यादा एक्सीड नहीं होनी चाहिए, ठीक है। हमें यह भी कहा गया है कि गवर्नमेंट जो है वो हर कैटेगरी में रिजर्वेशन टाइम टू टाइम खुद ही नोटिफाई करता है और डिफरेंट कोर्सेज के लिए डिफरेंट परसेंटेज रखी गई है किसकी, रिजर्वेशन के लिए। एक और बात हमें यहाँ पे कही गई है कि जो भी कैटेगरी है इंक्लूडिंग ओपन मेरिट, उसके लिए हमें जो है 50% रिजर्वेशन रखनी है female categories, female sorry female applicants के लिए। जैसे मैं आपको बता दूं यहाँ पे एमबीबीएस और बीबीएस के लिए क्या कहा गया है कि कोई भी कैटेगरी हो उसके लिए जितना शेयर रखा गया है उस शेयर में से 50% जो है वो फीमेल्स के लिए रखना है, ठीक है। नेक्स्ट ये बताया गया है कि कोई भी रिजर्व्ड कैटेगरी अगर हमारे पास है उसके लिए अगर कोई सीट फुलफिल नहीं हो रही है तो उसमें हम अनरिजर्व्ड यानी ओपन मेरिट वाले बंदे को कंसिडर कर सकते हैं। यानी अगर कोई रिजर्व्ड कैटेगरी की सीट है उसके लिए कोई बंदा नहीं मिला एडमिशन के लिए तो हम ओपन मेरिट वाले बच्चे को उसके लिए कंसिडर कर सकते हैं। नेक्स्ट ऐसे बताया गया है कि अगर कोई ओपन मेरिट वाली कैटेगरी है तो अगर कोई रिजर्व्ड कैंडिडेट का मेरिट इतना हो कि वो ओपन मेरिट के साथ कोइंसाइड हो रहा है, जैसे मैंने अभी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में बताया, तो हम उस बंदे को, उस रिजर्व्ड कैटेगरी वाले बच्चे को ओपन मेरिट के लिए कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मैं बता दूं कि वो कैसे कंसिडर कर सकते हैं। जैसे मेरिट उसका जो है वो कोइंसाइड हो रहा है ओपन मेरिट वालों के साथ, तो ऑब्वियसली वो ओपन मेरिट में फॉल होता है और उसकी जो रिजर्व्ड कैटेगरी के जो शेयर है उसमें जो है नेक्स्ट उस कैटेगरी का बंदा चढ़ेगा। हमें उस कैटेगरी के जो शेयर है उसको डिडक्ट नहीं करना है, अलबत्ता हमें नेक्स्ट बंदे को लाना है, जैसे मैंने डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में आपको बताया, ठीक है। विद this आज का लेक्चर हम कंक्लूड करेंगे। I hope आपको समझ आया होगा। जो नेक्स्ट और एंडिंग लेक्चर रहेगा रिजर्वेशन एक्ट का वो रहेगा चैप्टर फाइव मिसलिनियस। उसमें हमें थोड़ा बहुत uh, कुछ रोस्टर वगैरह के बारे में बताया गया है। तो I hope आपको यहाँ तक समझ आया होगा। कोई क्वेश्चन वगैरह हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं या फेसबुक पेज पे मुझे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। Thank you so much.